Hi there, ये MGT 502 Organizational Behaviour की शॉर्ट लेक्चर सीरीज़ का 19th lecture है। इस लेक्चर के अंदर भी आपको मेन पॉइंट्स करवाए जाएंगे और ये स्लाइड आपसे शेयर की जाएगी। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया जाएगा ताकि अगर आपको स्लाइड को सर्च करने में प्रॉब्लम है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से हमारे ब्लॉग पे जाके स्लाइड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस लेसन के अंदर सबसे पहला जो टॉपिक है वो है triangle for managing in the new team environment. तो ये तीन चीज़ों का ट्रायंगल है, एक तरफ मैनेजर है, एक तरफ इंडिविजुअल्स हैं और एक तरफ जो है वो टीम है। So deciding when to use a team, अब कब एक टीम जो है वो उसका इस्तेमाल किया जाए। So many perspectives are needed, बहुत से पर्सपेक्टिव्स जो है ज़रूरी हो, यानी नुक्ता नज़र। पर्सपेक्टिव का मतलब होता है नुक्ता नज़र। जब ज़्यादा लोग होंगे तो हर एक का अपना पर्सपेक्टिव होता है। और एक्सेप्टेंस जो डिसीजन की वो क्रिटिकल हो, प्रॉब्लम जो है वो कॉम्प्लेक्स और अनस्ट्रक्चर्ड हो, यानी कि मुश्किल तरीन प्रॉब्लम हो, इंडिविजुअल जजमेंट अनरिलायबल हो, जब ज़ाहिर बात है टीम होगी तो फिर इंडिविजुअल जजमेंट नहीं होगी, और इंडिविजुअल जो है वो unwilling to take necessary risk, वो इंडिविजुअल जो है वो लेना ना चाह रहे हो जो नेसेसरी रिस्क है वो। और ये भी एक वजह है कि you want to develop team members team related skill, जो टीम मेंबर्स हैं उनके टीम रिलेटेड स्किल्स जो है वो डेवलप करना चाह रहे हों, ये भी वजह हो सकती है। लेकिन जब टीम का इस्तेमाल किया जाए तो कॉशियस रहा जाए, यानी कि मोहतात रहा जाए। कब? जब इशू जो है अनइम्पॉर्टेंट हो। जब अनइम्पॉर्टेंट इशू है तो टीम इस्तेमाल करके फजूल में टीम का टाइम बर्बाद करना होगा। Individuals don't want to participate, अब इंडिविजुअल्स पार्टिसिपेट ही नहीं करना चाह रहे तो भी कोई ज़ाहिर बात है मोहतात रहा जाए। और individual risk preferences too high, जब इंडिविजुअल की रिस्क प्रेफरेंसेस बहुत ज़्यादा हो, time is of essence, time कम हो, और ग्रुप नॉर्म्स जो है वो अनएक्सेप्टेबल हो। So guideline for dealing with problems behaviour, अब जो गाइडलाइन है प्रॉब्लम बिहेवियर के साथ डील करने के लिए वो क्या है कि चूज़ किया जाए टीम मेंबर्स को केयरफुली, बहुत अच्छी तरीके से केयरफुल हो गए टीम मेंबर्स को चूज़ किया जाए, ऑफ़र की जाए उनको ट्रेनिंग, प्रोवाइड किया जाए क्लियर गोल कि ये गोल होगा, क्लियरली डिफाइन किया जाए मेंबर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के कौन से मेंबर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पीयर इवेल्यूएशन यूज़ किया जाए। Peer evaluation actually peer review होता है जो कि एक तरह की परफॉर्मेंस इवेल्यूएशन होती है। उसके अलावा रिवार्ड किया जाए सुपीरियर परफॉर्मेंस, यानी कि रिवार्ड को परफॉर्मेंस के साथ लिंक कर दिया जाए, जितनी ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस उतना ज़्यादा रिवार्ड। और उसके अलावा Compromise, don't compromise task with social buildup of team. जो टास्क है उसको सोशल बिल्डअप जो है टीम का उसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ ना किया जाए और रिमूव कर दिया जाए ऐसे टीम मेंबर को लास्ट रिजॉर्ट के तौर पे जो टीम का हिस्सा नहीं बन रहा है। जाहिर बात है as a last resort, finally जाहिर बात है यही करना होगा। So is it true that everyone's responsibility is reality no one's responsibility? अगर कोई ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनी हुई है तो वो असल में किसी की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, यानी कि रिस्पॉन्सिबिलिटी को इंडिविजुअली तौर पर डिवाइड करना पड़ेगा, ये ना हो कि सबकी यही रिस्पॉन्सिबिलिटी है ऐसा, तो इस तरीके से कोई भी वो काम शायद ना करे या एक दूसरे पर डालेंगे लोग काम, तो लोग एक दूसरे पर डालेंगे। बेटर ये होगा कि एक रिस्पॉन्सिबिलिटी को फिट कर दिया है, फिक्स कर दिया जाए कि ये इसकी है, ये इसकी है, इस तरह से। So developing effective teams, effective teams बनाने के लिए क्या किया जाए, ट्रेनिंग दी जाए, एम्पावरमेंट दी जाए, यानी इख्तियार दिया जाए एक तरह से, रिवार्ड दिया जाए और कम्युनिकेशन की जाए। सो बिल्डिंग ट्रस्ट, और building trust is very important. So work for others, दूसरों के लिए, दूसरों के इंटरेस्ट के लिए भी काम किया जाए एज वेल एज ऑन अपने भी, और टीम प्लेयर रहा जाए, आइसोलेट ना हो, प्रैक्टिस करें ओपननेस को, डिस्कस करें, पार्टिसिपेट करें, बी फेयर, एथिक्स का ख्याल करें, स्पीक your feelings. अगर कोई गलत काम कर रहा है तो उसको ज़ाहिर बात है बताएं कि ये गलत काम कर रहा है, वो गलती कर रहा है वो, और अगर अच्छा कर रहा है तो उसको अप्रिशिएट करें। कंसिस्टेंसी शो करें बेसिक वैल्यूज़ में, जो बुनियादी वैल्यूज़ हैं, और कॉन्फिडेंस मेंटेन करें, डेमोन्स्ट्रेट करें कॉम्पिटेंस को, यानी कि काबिलियत का इजहार करें, उसको दिखाएं। So group problem solving techniques, इसमें कंसेंसस प्रेजेंटिंग है। कंसेंसस मतलब होता है कि जिसे हम कह लें इत्तफाक राय, और ब्रेनस्टॉर्मिंग होती है जिसमें आइडियाज़ को बहुत जनरेट किया जाता है, और नॉमिनल ग्रुप टेक्निक्स है जिसमें पूरा ग्रुप होता है, और डेल्फी टेक्निक है जिसमें एक्सपर्ट्स होते हैं, and the computer aided decision making, computer का ज़ाहिर बात है। सो ग्रुप डिसीजन मेकिंग के फ़ायदे क्या क्या हैं जब ग्रुप पूरा डिसीजन करता है? सो ज़्यादा नॉलेज होती है, पूलिंग ऑफ रिसोर्सेज, रिसोर्सेज का ग्रुप रिसोर्सेज का एक पूरा पूल बन जाता है, एक्सेप्टेंस इंक्रीज होती है, and commitment due to voice in decision, greater understanding, understanding जो है वो ज़्यादा होती है इन्वॉल्वमेंट इन डिसीजन स्टेजेस की वजह से। और डिसएडवांटेज ये होता है प्रेशर होता है, ग्रुप के अंदर प्रेशर होता है, और डोमिनेशन भी हो सकती है किसी एक मेंबर की, फोर्सफुल दबाव डालने वाले मेंबर की, उसका अपना दबाव भी आ सकता है, उसका गलबा हो सकता है।
और amount of time required because group is slower than, और ये भी एक चीज़ है कि ग्रुप के अंदर जो डिसीजन होता है उसमें टाइम ज़्यादा लगता है as compare to individual. So consensus decision क्या है, इत्तेफाक राय जिसको कहा जाता है। सो यहाँ पे जो इसके मुताबिक इसके बारे में दिया गया, proposal that is acceptable enough that all members are willing to support it। जैसे कि मैंने बताया इत्तेफाक राय है तो एक ऐसा प्रपोजल जो कि एक्सेप्टेबल करते हैं तमाम मेंबर्स और विलिंग टू सपोर्ट होते हैं। So consensus is actually a proposal acceptable enough that all members can support, तमाम मेंबर जो है वो सपोर्ट कर सकते हैं। So consensus decision making time मांगता है, एक्टिव पार्टिसिपेशन होती है तमाम ग्रुप मेंबर्स की, कम्युनिकेशन स्किल्स होते हैं, ज़ाहिर बात है क्रिएटिव थिंकिंग और ओपन माइंड हो। ओपन माइंडनेस अगर नहीं होगी तो फिर ज़ाहिर बात है पॉसिबल नहीं हो पाएगा। So two brains two cognitive style, दो तरह के जो ब्रेन के हिस्से हैं, एक लेफ्ट हेमिस्फीयर और राइट। अब जो लेफ्ट है वो है verbal, sequential, temporal, digital, logic, analytic, rational, western thought, इस तरह की सोच वाला जो है वो लेफ्ट हिस्सा है। और जो राइट हिस्सा है वो है non verbal, visual spatial, simultaneous, spatial, analogical, gestalt, synthetic, intuitive और ईस्टर्न थॉट, इन तमाम चीज़ों का है राइट हेमिस्फीयर। सो ये जो है दो style. So decision making process क्या है, सबसे पहले रिकॉग्नाइज किया जाए प्रॉब्लम को and the need for a decision, identify किया जाए ऑब्जेक्टिव्स जो है डिसीजन के, गैदर किया जाए और इवेल्यूट किया जाए डेटा, और डायग्नोज किया जाए सिचुएशन को, और उसके बाद लिस्ट किया जाए और इवेल्यूट किया जाए अल्टरनेटिव्स को, एग्जामिनेशन की जाए, सिलेक्ट किया जाए बेस्ट कोर्स ऑफ एक्शन को, इम्प्लीमेंट किया जाए, डिसीजन को गैदर किया जाए, फीडबैक और एंड अप आखिर में जो है फॉलो अप किया जाए। इसको दोबारा और थोड़ा समझते हैं कि सिलेक्ट किया जाए बेस्ट कोर्स ऑफ एक्शन, यानी कि पिक किया जाए जो बेस्ट अल्टरनेटिव है, जो भी बेस्ट अल्टरनेटिव होगा उसको पिक किया जाए और उसके बाद फिर इम्प्लीमेंट किया जाए डिसीजन को, और फिर and on implementation base you will go for feedback, feedback के लिए जाएंगे and follow up. So how group decisions made, किस तरीके से ग्रुप डिसीजंस बनाए जाते हैं। Decision by lack of response के ज़रिए होता है, अथॉरिटी रूल के ज़रिए, माइनॉरिटी रूल के ज़रिए, मेजोरिटी रूल के ज़रिए और कंसेंसस यानी कि इत्तेफाक राय। So potential advantages of group decision making क्या है, उसके पोटेंशियल जो एडवांटेजेस में ये कि मोर नॉलेज होती है, एक्सपर्टीज अप्लाइड होती है सॉल्व करने के लिए प्रॉब्लम को, और बहुत से greater number of alternative examined होते हैं, और फाइनल डिसीजन जो है वो बेटर अंडरस्टूड होता है, बेहतर तरीके से अंडरस्टूड होता है और एक्सेप्टेड होता है तमाम ग्रुप मेंबर्स से, और मोर कमिटमेंट, ज़्यादा कमिटमेंट होती है among all group members to make the final decision work. और पोटेंशियल डिसएडवांटेज ये कि individual may feel compelled to conform the apparent wishes of the group.
यानी कि इंडिविजुअल अपने आप को मजबूर भी महसूस कर सकता है ग्रुप की जो अपेरेंट विशेस है उसके आगे। और उसके अलावा group decisions may be dominated by one individual और स्मॉल कलेक्शन। कुछ लोगों का एक अपना एक छोटा सा ग्रुप बन जाता है ग्रुप के अंदर ही, या तो वो या फिर कोई एक इंडिविजुअल जो है उसकी मर्ज़ी के मुताबिक ग्रुप डिसीजन हो रहा हो, ये भी हो सकता है। और ग्रुप डिसीजन यूजुअली जो है वो लॉन्गर होते हैं, तो ये जो है कुछ डिसएडवांटेज भी हैं। So how to improve group decision making, किस तरीके से ग्रुप डिसीजन मेकिंग को इम्प्रूव किया जाए? ब्रेनस्टॉर्मिंग के जरिए, नॉमिनल ग्रुप टेक्निक के जरिए, डेल्फी टेक्निक के जरिए और computer mediated decision making. So brainstorming है क्या, ये पहले भी आ चुका है। असल में ब्रेनस्टॉर्मिंग एक ऐसी टेक्निक है जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा आइडियाज़ जो है वो उनको welcome किया जाता है। जो जो भी आइडिया आता है उसको लिख लिया जाता है पेपर के ऊपर या कंप्यूटर पे वगैरह पे भी। सो ब्रेनस्टॉर्मिंग के रूल ये है कि तमाम क्रिटिसिज्म जो है वो रूल्ड आउट है। जब आइडियाज़ लिखे जाते हैं उस पर कोई क्रिटिसाइज़ नहीं करता। फ्री विलिंग welcome है, जो भी ज़ाहिर बात है सोचें वो लिखें। क्वांटिटी वांटिटी इसमें चाहिए यही है कि जितने ज़्यादा आइडियाज़ आए लिखते चले जाएँ, कोई वो नहीं है रुकावट। So goal is to maximize the quantity and the quality of idea. Goal यही है कि मैक्सिमाइज किया जाए क्वांटिटी को भी और क्वालिटी को भी। ज़्यादा से ज़्यादा आइडियाज़ आएंगे तो उससे क्वांटिटी भी बढ़ेगी और क्वालिटी वाले आइडियाज़ भी आएंगे। उनमें से कई सारे ख़राब भी होंगे लेकिन क्वालिटी वाले आइडियाज़ भी आएंगे। रूल्स ये कि एक्सप्रेसिवनेस हो आइडियाज़ की, एक्सप्रेस किया जाए, इजहार किया जाए। Non evaluation during generation process, जब जनरेशन की जा रही है, आइडियाज़ बनाए जा रहे हैं, उस दौरान कोई उसकी इवेल्यूशन नहीं होगी, कोई उसकी एग्जामिनेशन नहीं होगी कि आइडिया अच्छा है बुरा है। Quantity, generate as many ideas as possible and build on ideas expressed by other. हर कोई ज़ाहिर बात है अपना आइडिया जो है वो उनका इजहार करता है। Now the nominal group technique. अब जो नॉमिनल ग्रुप टेक्निक है एक्चुअली इसके नाम से ही पता चल रहा है कि ये ग्रुप वाली टेक्निक है, ग्रुप होता है इसमें। सो अब पूरा ग्रुप प्रोसेस होता है इसमें, और इसके अंदर क्या होता है कि प्रॉब्लम की आइडेंटिफिकेशन होती है, सोल्यूशन जनरेट किया जाता है और डिसीजन मेकिंग होती है। प्रॉब्लम जो है वो प्रेजेंट की जाती है, हर मेंबर जो है वो लिखता है साइलेंटली 10 मिनट के लिए। मेंबर स्टेट करते हैं अपने आइडियाज़ को, टीम डिस्कस करती है, हर आइडिया को क्लैरिफिकेशन हासिल करती है। मेंबर्स जो है वो प्राइवेटली रैंक करते हैं बेस्ट 5 आइडियाज़ को जिनको वो प्रेफर करते हैं। उसके बाद है स्टेप लेडर टेक्निक। अब स्टेप लेडर क्या होती है, एक ऐसी टेक्निक होती है जिसमें मेंबर्स जो है वो ऐड हो जाते हैं वन बाय वन। दो लोग इस डिस्कशन को जो है वो स्टार्ट करते हैं और मेंबर जो है वो एडिट होते हैं और वो फिर वो प्रेजेंट करते हैं आइडियाज़ को। दो लोगों ने स्टार्ट किया, फिर मेंबर ऐड हुए और उन्होंने प्रेजेंट किया आइडियाज़ ग्रुप को, फिर उसके बाद मेंबर ऐड हुए, उन्होंने प्रेजेंट किए, और ये सिलसिला चलता रहता है जब तक डिसीजन नहीं होता। सो स्टेप बाय स्टेप होता है एक्चुअली। स्टेप लैडर की बात हो रही है, लैडर कहते हैं सीढ़ी को, तो स्टेप बाय स्टेप एक तरह से आगे बढ़ता रहता है मामला। सो डेल्फी टेक्निक है। सो डेल्फी टेक्निक जो है एक्चुअली एक ऐसा प्रोसेस है जिसके ज़रिए ग्रुप ओपिनियन तक या डिसीजन तक पहुंचा जाता है सर्वे करते हुए पैनल्स ऑफ एक्सपर्ट को। इसके अंदर पैनल ऑफ एक्सपर्ट होता है, एक्सपर्ट का पैनल बैठा होता है इसके अंदर डेल्फी टेक्निक में। सो ये एक ऐसी सिचुएशन में यूज़ होती है जहाँ पे ग्रुप मेंबर जो है वो unable to meet face to face, face to face जहाँ पे वो मीट नहीं कर पाते। इसका जो प्रोसेस है इसमें सीरीज ऑफ क्वेश्चन डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है पैनल को, पैनल मेंबर सबमिट करते हैं रिस्पॉन्स डिसीजन कोऑर्डिनेटर को, डिसीजन कोऑर्डिनेटर समराइज करता है रिस्पॉन्स को और समरी भेजता है along with a follow up questionnaire to the panel. Summary साथ में भेजता है फॉलो अप क्वेश्चनियर के साथ पैनल को, क्वेश्चनियर से मतलब सवालनामा, और पैनल मेंबर सेंड करते हैं इन their responses, और प्रोसेस रिपीटेड होता है जब तक एक कंसेंसस जो है वो नहीं होता, यानी कि इत्तेफाक जब तक नहीं होता। So Delphi technique for groups who do not meet face to face and leader distribute topic और टास्क। लीडर डिस्ट्रीब्यूट करता है टॉपिक या टास्क, हर मेंबर रिस्पॉन्ड करता है, लीडर कलेक्ट करता है रिस्पॉन्ड और send back to team and solicit response, solicit करता है वो रिस्पॉन्स को। और उसके अलावा प्रोसेस रिपीटेड होता है जब तक कोई एक रेजोल्यूशन नहीं होती इशू ऑफ the question पे, यानी कि अब इस बात पे हम मुत्तफिक नहीं है जब तक चलता रहता है। So now the quality circles and team. अब ये जो क्वालिटी सर्कल है असल में एक ग्रुप कॉन्सेप्ट है। सो ग्रुप ऑफ एम्प्लॉय होते हैं जो कि रेगुलरली मीट करते हैं ताकि वो तरीका निकालें प्रॉब्लम को सॉल्व करने का और प्रोडक्शन को इम्प्रूव करने का ऑर्गेनाइजेशन में। यह है क्वालिटी सर्कल। और क्वालिटी टीम की अगर बात करें तो एक ऐसी टीम होती है जो कि हिस्सा होती है ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर का और वो एम्पावर्ड होती है, यानी कि बा इख्तियार टीम होती है to act on its decision, अपने डिसीजन लेने पे प्रोडक्ट और क्वालिटी सर्विस के हवाले से। सो अब इसकी अगर फिलॉसफी देखी जाए तो those are working have to improve, जो क्वालिटी सर्कल की पॉलिसी है तो जो लोग काम कर रहे हैं उन्हीं को इम्प्रूव करना चाहिए। सो जो लोग काम कर रहे हैं उनको इम्प्रूव करना चाहिए और वो क्या करते हैं, प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करते हैं कि भाई ये प्रॉब्लम है, कलेक्ट करते हैं और डेटा को और उसको एनालाइज करते हैं, कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप बनाते हैं, यानी कि ये किसकी वजह से हो रहा है, और जनरेट करते हैं बेहतरीन सॉल्यूशंस को। So how do group makes decision, किस तरीके से ग्रुप्स डिसीजन करते हैं। कंप्यूटर मेडेड डिसीजन मेकिंग होती है, उसके अंदर जो है वो इलेक्ट्रॉनिक ब्रेनस्टॉर्मिंग होती है जिसमें ज़ाहिर बात है कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जाता है, सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा डेल्फी और नॉमिनल टेक्निक्स भी यूज़ की जाती हैं। So technological aid decision making, aids to decision making, technology का इस्तेमाल किया जाता है डिसीजन मेकिंग में। एक्सपर्ट सिस्टम्स होते हैं, group program decision tool setup using decision rules, एक प्रोग्राम डिसीजन टूल है ये सेटअप है पूरा, यूजिंग करता है डिसीजन रूल्स को। इसके अलावा डिसीजन सपोर्ट सिस्टम है जो कि कंप्यूटर और कम्युनिकेशन सिस्टम्स होते हैं जो कि प्रोसेस करते हैं इनकमिंग डेटा का और सिंथेसाइज करते हैं पर्टिनेंट इंफॉर्मेशन को, यानी जो भी रिलेवेंट इंफॉर्मेशन होती है फॉर मैनेजर्स के लिए, ताकि वो इस्तेमाल कर सकें। And now the group decision support system. So group decision support system जो है वो ब्रांच है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जो कंबाइन करती है कम्युनिकेशन को, कंप्यूटिंग को और डिसीजन सपोर्ट टेक्नोलॉजीज़ को, ताकि फैसिलिटेट कर सके फॉर्मुलेशन और सोल्यूशन जो है अनस्ट्रक्चर्ड प्रॉब्लम का by group of people. So virtual teams, अब वर्चुअल टीम्स क्या है, एक ऐसी टीम्स होती हैं जिसके अंदर इंडिविजुअल जो है वो मुख्तलिफ जगहों पे बैठे होते हैं और वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके कम्युनिकेट कर रहे होते हैं, वर्क कर रहे होते हैं। सो टूल्स जो है वर्चुअल टीम्स के लिए ग्रुप डिसीजन सपोर्ट सिस्टम है, इंटरनेट है and desktop video conferencing system है। सो एथिक्स चेक है अब आपके सामने, is it legal, क्या ये लीगल है, डज it violate law, क्या ये लॉ तो नहीं वायलेट कर रहा, कानून की खिलाफ वर्जी तो नहीं कर रहा, और does it violate company policy, क्या ये कंपनी पॉलिसी तो नहीं तोड़ रहा। तो ये तमाम चीज़ें देखी जाती हैं। Is it balance, यानी कि क्या ये फेयर है तमाम के लिए, and does it promote win win relationship, ऐसे रिलेशनशिप प्रमोट करता है जिसमें दोनों पार्टीज का फ़ायदा हो, and how will I it make me feel about myself, और किस तरीके से ये मुझे मेरे बारे में फील करेगा, करवाएगा। सो क्या क्या एडवांटेजेस हैं और डिसएडवांटेजेस हैं ग्रुप एडिट डिसीजन मेकिंग के। सो इसके जो फ़ायदे हैं वो है ग्रेटर पूल ऑफ नॉलेज, एक पूल बन जाता है नॉलेज का, बहुत ज़्यादा जो है ज़ाहिर बात है नॉलेज होती है, डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स होते हैं, हर किसी का जो नुक्ता नज़र होता है वो डिफरेंट होता है, ग्रेटर कॉम्प्रिहेंशन होती है, अंडरस्टैंडिंग होती है ग्रेटर, इंक्रीज एक्सेप्टेंस, एक्सेप्टेंस में इजाफा होता है, और ट्रेनिंग ग्राउंड होते हैं, प्रिपरेशन होती है जहाँ पे। और नुकसान ये कि सोशल प्रेशर भी होता है, माइनॉरिटी डोमिनेशन होती है, माइनॉरिटी डोमिनेट कर सकती है, ग्रुप डिस्प्लेसमेंट होती है, यानी कि मूव करना उसकी जगह से, गोल डिस्प्लेसमेंट सॉरी, उसकी जगह से हट जाना गोल का अपनी जगह से, और ग्रुप थिंकिंग भी होती है, यानी कि लॉयल्टी जो है ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है बेस्ट चॉइस के मुकाबले में, तो लॉयल्टी के ऊपर ज़्यादा फोकस हो जाता है as compare to best decision से, बेस्ट चॉइस होने से, तो उसको ग्रुप थिंक कहा जाता है।
सो डिसीजन मेकिंग मॉडल आपके सामने है। सो इसके अंदर सबसे पहले आइडेंटिफाई किया जाता है कि प्रॉब्लम क्या है, चूज़ किया जाता है डिसीजन स्टाइल, डेवलप किया जाता है अल्टरनेटिव्स को, चॉइस को, और चूज़ किया जाता है जो बेस्ट सोल्यूशन है, और फिर इम्प्लीमेंट किया जाता है सोल्यूशन को, और इवेल्युएट किया जाता है डिसीजन को, एग्जामिनेशन की जाती है। So how involvement improve decisions, involvement किस तरीके से इम्प्रूव करती है डिसीजंस को, एम्प्लॉय की इन्वॉल्वमेंट। उससे क्या होता है कि बेटर डेफिनेशन ऑफ प्रॉब्लम्स को बेटर डिफाइन किया जाता है, इम्प्रूव करता है number and quality of solutions, quality पे भी सॉल्यूशंस की और सॉल्यूशन के नंबर पे भी, यानी कि कई सारे नंबर्स होते हैं हमारे एक्चुअली क्वांटिटी जो है इसकी, नंबर से मुराद ये कि जो तादाद है एक्चुअली सॉल्यूशंस की, उसके अंदर भी इजाफा होता है। And more likely to select the best option, ये भी चांसेस होते हैं कि ज़्यादा तौर पे बेस्ट ऑप्शन को ही सिलेक्ट किया जाएगा। पोटेंशियल प्रॉब्लम is in group, यानी कि मुमकिन तौर पे जो प्रॉब्लम्स आती हैं ग्रुप्स में वो सोशल लोफिंग आती है, फ्री राइडिंग जिसको कहा जाता है। एक शख्स जो है वो ग्रुप में आता है तो दूसरे लोगों की वजह से वो खुद ढीला पड़ जाता है कि दूसरे लोग काम कर रहे हैं ना, बस ठीक है। और सोशल फैसिलिटेशन होती है, इसमें ये होता है कि इम्प्रूवमेंट या डिक्रीज हो जाती है इन इंडिविजुअल परफॉर्मेंस। और ग्रुप थिंक होती है जो कि आ चुका है पीछे भी, और ग्रुप शिफ्ट भी आता है। ग्रुप शिफ्ट में होता है कि in which the individual's position of initial position of individual members of a group are exaggerated toward a more extreme position. So अब इसी को थोड़ा और करके थोड़ा और समझते हैं। सोशल फैसिलिटेशन है, इनके बिहेवियर जो इंडिविजुअल का अफेक्टेड हो सकता है दूसरों की प्रेजेंस से, वो इंक्रीज भी हो सकता है, डिक्रीज भी हो सकता है। Decrease when task is not known well, जब टास्क के बारे में पता ही नहीं होता तो जाहिर बात है आपका जो बिहेवियर होगा, आपका जो काम आप होगा, जो जितना आप कर सकते हैं आप काम उससे कम ही करेंगे आप काम, आपको पता ही नहीं कि टास्क असल में है क्या। और ऐसा तब होता है जब बिगिनर होता है। और increase when task is well known, जब टास्क वेल नोन है तो वो इंक्रीज होगा, आप एक्सपर्ट हो जाएंगे। और process presence of other increase anxiety, anxiety में भी इजाफा होता है। If a beginner anxiety hinders behaviour and if an expert anxiety enhances behaviour, तो ये जो है आता है। So now the group think, अब ग्रुप थिंक क्या है, ये पीछे भी आ चुका है। एक्चुअली लॉयलिटी जो होती है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है, बेहतर चॉइस करने की जगह लॉयलिटी लोग ज़्यादा प्रेफर करते हैं, ये ग्रुप थिंकिंग बन जाती है। इसके अलावा ग्रुप पोलराइजेशन होती है, tendency for group discussion to produce shift towards more extreme attitude among members, यानी कि एक्चुअली इनिशियल पोजीशन जो होती है इंडिविजुअल मेंबर की ग्रुप की, वो एग्जेजरेट होती है एक एक्सट्रीम पोजीशन की तरफ, एक ज़्यादा एक्सट्रीम पोजीशन की तरफ। सो प्रिवेंटिंग ग्रुप थिंकिंग, किस तरीके से रोका जाए ग्रुप थिंकिंग को? हर मेंबर से पूछा जाए कि वो एक्ट करे क्रिटिकल इवेल्यूएटर के तौर पे, क्रिटिकल एग्जामिनर के तौर पे, और have the leader avoid stating his opinion prior to group discussion decision, यानी कि जो लीडर है वो अवॉइड करे अपना ओपिनियन देना ग्रुप डिसीजन से पहले, क्योंकि अगर वो दे देगा तो ग्रुप थिंक होगी, लोग सारे उसी की बात को फॉलो करेंगे। And create several groups to work simultaneously, कई सारे ग्रुप्स बनाए जाएं ताकि वो एक ही वक्त में साथ काम करें। और appoint a devil's advocate. अब ये डेविल्स एडवोकेट का कॉन्सेप्ट जो है वो प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट के कोर्स में भी है कि ऐसा शख्स जो कि एक तरह से किसी भी तरह वो जो भी ओपिनियन वगैरह है उसके ख़िलाफ़ ओपिनियन देता है, वो उसको उसका काम ही यही है, उसको इसी काम के लिए रखा है कि क्रिटिसाइज़ करे। तो एक डेविल्स एडवोकेट को भी अपॉइंट किया जाए कि वो मिस्टेक्स निकालने की कोशिश करे या वीकनेस हमें बताए, तो उसको भी अपॉइंट किया जाए। एंड इवेल्यूएट किया जाए कंपटीशन को केयरफुली तौर पे, अच्छी तरीके से कंपटीशन को इवेल्यूएट किया जाए, एग्जाम किया जाए, और आफ्टर कंसेंसस जब इत्तेफाक हो जाए तो एनकरेज किया जाए रीथिंकिंग the position. तो ये था लेसन नंबर 19। आपको अगर कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट कीजिए, और ये स्लाइड आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से हासिल कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको लिंक ना मिले उसके लिए आप नीचे कमेंट कीजिए। और इस पूरी सीरीज़ को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कीजिए। Thanks for watching this video.